नमस्कार, मैं बीरम देव, असिस्टेंट प्रोफेसर हिंदी, राजकीय कन्या महाविद्यालय बूंदी। आज के इस कालांश में हम अध्ययन कर रहे हैं बीए पाठ प्रथम वर्ष, विषय हिंदी साहित्य, इकाई प्रथम। इकाई प्रथम के अंतर्गत मलिक मोहम्मद जायसी द्वारा रचित पद्मावत का मानसरोदक खंड। इस खंड के जो हमारे आठ पद लगे हुए हैं उनकी हम व्याख्या करेंगे। तो प्रथम पद की हम व्याख्या कर रहे हैं। एक दिवस पुण्योतिथि आई, मानसरोदक चली नहाई। पद्मावती सब सखी बुलाई, जनु फुलवारी सबे चली आई। कोई चंपा कोई कुंद सहेली, कोई सुकेत करण रस बेली। कोई सु गुलाल सुदर्शन राती, कोई सो बकावरी बकुचन भांति। कोई सु मोल श्री पुहपावती, कोई जाहि जूही सेवती। कोई सोन जरद कोई केसर, कोई श्रृंगार हार नागेश्वर। कोई कूजा सदबर्ग चमेली, कोई कदम सुरस रस बेली। चली सबे मालती संग, फूली कंवल कुमोद। भेदी रहे गन गंधर्व, बास परमा परम दामोद। प्रस्तुत काव्यांश में मलिक मोहम्मद जायसी ने इस मानसरोदक खंड के अंतर्गत यह वर्णन किया है कि जो पद्मावती हैं वह पद्मावती जो पूर्णिमा का जो दिन है, जो तिथि है, उस दिन अपनी सहेलियों के साथ में वह स्नान करने मानसरोदक पहुंचती हैं, मानसरोवर में जाती हैं। उस समय का इसमें वर्णन है। तो सबसे पहले लिखेंगे संदर्भ। तो प्रस्तुत काव्यांश हमारी पाठ्य पुस्तिका भक्ति काव्य के अंतर्गत आए हुए हिंदी साहित्य की द्वितीय कालखंड भक्ति काल की उपशाखा प्रेम मार्गीय शाखा के प्रतिनिधि व प्रमुख कवि मलिक मोहम्मद जायसी द्वारा रचित पद्मावत के मानसरोदक खंड से संकलित किया गया है। संदर्भ संदर्भ में लिखेंगे कि प्रस्तुत काव्यांश में मलिक मोहम्मद जायसी ने उस समय का वर्णन किया है जब पद्मावती अपनी सहेलियों के साथ में मानसरोवर में स्नान करने जाती हैं।
जब सारे की सारी सखियाँ एक झुंड में मानसरोवर में स्नान करने जा रही हैं तो उनके जो वस्त्र हैं वह विविध प्रकार के फूलों की भांति, बेलों की भांति उनके वस्त्र सुशोभित हो रहे हैं, प्रतीत हो रहे हैं। इसका इसमें जायसी ने वर्णन किया है। व्याख्या। एक दिवस पुण्यतिथि आई, मानसरोदक चली नहाई, पद्मावती सब सखी बुलाई, जन फुलवारी समय चले आई। जैसे करें कि एक दिन पुण्यतिथि आई, पूर्णिमा का दिन आया। उस दिन रानी पद्मावती ने अपनी सारी सखियों को बुलाकर उनको एकत्रित करके उनके साथ वह स्नान करने के लिए मानसरोवर की ओर चलने लगी। मानसरोदक चली नहाई, मानसरोवर में वो स्नान करने के लिए चलने लगी। पद्मावती सब सखी बुलाए, पद्मावती ने अपनी सारी सखियों को बुला लिया। जनु फुलवारी सबे चली आई। और ऐसा लग रहा था जब उसने अपनी सखियों को बुलाया तो वो झुंड में की झुंड में वो सखियां जब आ रही थी तो ऐसा लग रहा था कि मानो एक विविध प्रकार के फूलों से भरी हुई रंग बिरंगी गुलाबी जो फुलवारी है वह चलकर आ रही हो। क्योंकि उस सखियों ने जो वस्त्र पहन रखे थे वो विविध प्रकार के फूलों की तरह फूल पत्तियों से, बूटों से सने हुए, बेलों से सने हुए उन्होंने वस्त्र धारण कर रखे थे। कोई चंपा कोई कुंद सहेली, उनमें से कोई सहेली यानी किसी सहेली ने चंपा के फूलों के जैसे वस्त्र धारण कर रखे थे। कोई कुंद सहेली और कोई सखी कुंद सहेली फूलों के समान प्रतीत हो रही थी। अर्थात कुछ सखियों ने तो चंपा जैसे फूल धारण, चंपा जैसे फूलों जैसे वस्त्र पहन रखे थे और कोई सखियों ने कुंद सहेली जैसे फूलों के तरह वस्त्र धारण कर रखे थे। कोई सुकेत कर्ण रसबेली, कोई सखी सुकेत जैसे फूलों के समान लग रही थी, कोई कर्ण के समान और कोई रस भरी बेलों के समान प्रतीत हो रही थी। उन्होंने इस प्रकार के वस्त्र धारण कर रखे थे। कोई सुगुलाल सुदर्शन राती, कोई सखी ने सुगुलाल सुंदर गुलाल के समान रंग बिरंगे वस्त्र धारण कर रखे थे और कोई सहेली सुदर्शन राती बिल्कुल लाल कलर के सुदर्शन जैसे मैरून कलर के फूलों जैसे वस्त्र धारण कर रखे थे। कोई सो बकावरी बकुचन भांति, कोई सहेली बकावरी पुष्प के समान लग रही थी और कोई सहेली बकुचन फूल के समान प्रतीत हो रही थी। अर्थात उन्होंने इन जैसे फूलों के जैसे रंग बिरंगे वस्त्र धारण कर रखे थे।
कोई सुमोल श्री पुष्पावती, कोई सखी मोल श्री जैसे प्रतीत हो रही थी, कोई पुष्पावती पुष्प के समान लग रही थी, कोई जाहे जूही सेवती, कोई सखी जूही और जहानवी फूलों के समान प्रतीत हो रही थी। कोई सोन जरद, कोई सहेली सोन जरद पुष्प के समान लग रही थी, कोई केसर के समान लग रही थी, कोई श्रृंगार हार के समान लग रही थी, तो कोई सखी नागेश्वर के समान लग रही थी। कोई सखी कूजा सदबर्ग चमेली जैसे वस्त्र उन्होंने धारण कर रखे थे, तो वह कूजा सदबर्ग और चमेली जैसे फूलों के समान प्रतीत हो रही थी। कोई कदम सुरस रस बेली, कोई सखी कदम के फूलों के समान और रस भरी बेलों के समान प्रतीत हो रही थी। चली सबे मालती संग फूली कंवल कुमोद, चली सबे मालती संग, और जो रानी पद्मावती हैं वह मालती पुष्प के समान लग रही थी। यानी कि पद्मावती के जो वस्त्र थे वह मालती पुष्प के समान, मालती पुष्प का जो रंग होता है उसके जो आकार होते हैं उसी प्रकार के उन्होंने वस्त्र धारण कर रखे थे। फूले कंवल कुमोद, और वह कुमोद के फूलों के समान, वो कुमोद के समान खिली हुई, हंसती मुस्कुराती हुई उन सखियों के आगे आगे चल रही थी और सखियां झुंड के झुंड उसके पीछे चल रही थी। भेदी रहे गण गरबन, भेदी रहे गण गंधर्व बास परम दामोद। और उन सखियों ने विविध प्रकार के इत्र, केवड़े और सुगंधित ऐसे पदार्थ लगा रखे थे जिनकी सुगंध पूरे उस वायुमंडल को भेद रही थी। जिस प्रकार से एक फुलवारी से चारों ओर सुगंध फैल जाती हैं, उसी प्रकार से उन सखियों और पद्मावती के अंग प्रत्यंगों से खुशबू निकलकर पूरे वायुमंडल को भेद रही थी। बास परम दामोद, और उनकी जो बास है, उनकी जो सुगंध है, वह बहुत ही सुंदर प्रतीत हो रही थी। इस प्रकार का जायसी ने इसमें वर्णन किया है। विशेष विशेष में लिखेंगे, इसमें ठेठ ग्रामीण अवधि भाषा का प्रयोग हुआ है। दूसरा बिंदु, इसमें जायसी ने पद्मावती के और उनकी सखियों के जो वस्त्र हैं विविध प्रकार के फूलों से लगते थे, उनका उसमें सुंदर परिपाक वर्णन किया है। धन्यवाद।